Welcome to all of you. आज की जो हमारी सीरीज रहेगी वो सुपर फास्ट होगी। एनवायरनमेंट्स के क्वेश्चन होंगे जो डायरेक्ट आते हैं पॉइंट टू पॉइंट, काफ़ी बार पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, तो उन्हीं क्वेश्चन को हम लेके आए हैं। डायरेक्ट आएँगे क्वेश्चन और जहाँ इनकी डिटेलिंग हुई वो हम साथ साथ करते चलेंगे। स्टार्ट करते हैं एक बार, तो चलिए चलते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी कर दें हमारा चैनल अगर अभी तक आपने नहीं किया है। और प्लेलिस्ट में ऐसी अन्य वीडियो के लिए चेकआउट जरूर करें। तो पहला प्रश्न इससे संबंधित है। पहला प्रश्न है, भारत में पारिस्थितिकी के जनक कौन है? तो पारिस्थितिकी के जनक बताना है, तो वह है डॉक्टर रामदेव मिश्रा। काफ़ी बार पूछा जाता है प्रश्न एग्जाम में, यूपी टेट से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। दूसरा है हमारा विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व ओजोन दिवस हमारा 16 सितंबर को मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओजोन से संबंधित काफ़ी प्रश्न बनते हैं, तो उसमें एक ओजोन दिवस भी आता है जो 16 सितंबर को होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वन्य जीव दिवस 3 मार्च को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है ये भी, वन्य जीव पर्यावरण से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। इससे जुड़ा हुआ एक अन्य दिवस और होता है जो होता है जल दिवस, उसको देखते हैं हम। तो जो जल दिवस होता है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो वो 22 मार्च को मनाया जाता है और 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, तंबाकू मुक्त दिवस कब मनाया जाता है? यानी कि तंबाकू से जो मुक्त हुआ था तो उसे दिवस के रूप में कब मनाया गया था? तो सबसे पहले मनाया गया था 31 मई को। ठीक है, तंबाकू मुक्त दिवस 31 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर्यावरण का 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। और इसकी सबसे प्रथम शुरुआत हुई थी 1972 में, इसका सबसे पहले घोषणा करी गई थी विश्व पर्यावरण दिवस की 1972 में, और 1974 में सर्वप्रथम इसे मनाया गया था। तो ध्यान रखिएगा, 1974 में काफी बार पूछ लेते हैं कि सर्वप्रथम पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को। इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 26 नवंबर को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, 26 नवंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। नेक्स्ट है हमारा, राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो पर्यावरण प्रदूषण की रोकथाम के लिए 2 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया था, तो ये लागू हुआ था 1986 में। इंपॉर्टेंट है ये भी, पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। ठीक है, अगर विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस बात करते हैं तो वह 26 नवंबर को है, और जब भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया था तो यह 1986 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक्स किरणों की खोज किसने की थी? तो हमें बताना है, तो इसका राइट आंसर हमारा विल्हेम रोंटजन ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में सर्वाधिक रेडियोधर्मी प्रदूषण कहाँ पाया जाता है? तो ये होता है हमारा केरल में। इससे संबंधित एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है प्रश्न रेडियोधर्मी से, ये यूपी टेट के पर्पज से काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नाभिकीय विकिरण अवपात से बचने के लिए खाया जाता है। फर्स्ट है जो इसका ऑप्शन है राइट आंसर, वह है पोटेशियम आयोडाइड, जो नाभिकीय विकिरित विकिरण अपपात से बचाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सौर विकिरण पृथ्वी पर प्राप्त होती है विद्युतीय चुंबकीय लघु तरंगों के रूप में। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, उपग्रह संचार में किस तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो उसका आंसर होगा हमारा माइक्रोवेव। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, टीवी पर सारे में किन तरंगों का प्रयोग होता है? तो हमें इसका राइट आंसर है हमारा रेडियो तरंगों का। टीवी पर सारे में जिन तरंगों का प्रयोग होता है वह रेडियो तरंगों से संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोहरे के आर पार देखने में सहायक है? तो इसका आंसर होगा हमारा अवरक्त किरणें कोहरे के आर पार देखने में सहायक होती है मुख्य रूप से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वन संरक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो यह देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ है? तो यह अहमदाबाद में है पर्यावरण शिक्षा केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पर्यावरण का रक्षा कवच है वह हमारा ओजोन परत। ओजोन परत पृथ्वी पर आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकती है, जो कि बहुत ही हार्मफुल होती है। इसके कारण ही मनुष्य की स्किन पर स्किन कैंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? तो ये होता है हमारा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का जो हमारा सिंबल होता है वह एच टू होता है। एच टू जब ऑक्सीजन के साथ संपर्क करता है तो एच टू बनता है, यानी जल बन जाता है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? सबसे ज़्यादा जो जैव विविधता पाई जाती है तो वह पाई जाती है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, यानी कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा रेन होती है, टिपिकल बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, तो वहाँ सबसे ज़्यादा विविधता पाई जाती है। ऐसी स्थिति मिजोरम में देखी जाती है, ठीक है, जहाँ बहुत ज़्यादा वर्षा होती है, मेघालय में भी देखी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ग्रीन हाउस प्रभाव का परिणाम क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ग्लेशियर पिघलने लगेंगे। अगर ग्रीन हाउस जो गैस होती है वह वातावरण को गर्म करती है, सी ओ टू उसका मुख्य वो होता है तत्व, और इसके कारण क्या होगा, ग्लेशियर पिघलने लगेंगे और जो जल जो जल का स्तर है वह सागरों में बहुत बढ़ जाएगा और बहुत इसके दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सामान्य बातचीत करने में ध्वनि तीव्रता होती है तो वह होती है हमारी सिक्सटी डेसिमल, अधिकतम पूछिए तीव्रता। नेक्स्ट है हमारा लास्ट क्वेश्चन है, समुद्र की गहराई मापने, सिग्नल देने में, छुपी वस्तुओं का पता लगाने में और किस ध्वनि तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा पराश्रव्य ध्वनि तरंगों का प्रयोग किया जाता है समुद्र की गहराई मापने, सिग्नल देने और छुपी वस्तु का पता लगाने में। तो ये सीरीज के हमारा सेकंड पार्ट था, इसका फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी ला चुके हैं पर्यावरण अध्ययन का, ये सेकंड पार्ट था। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो इसके दो फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी ला चुके हैं, तो उन्हें भी जरूर देखिए, हमारी प्लेलिस्ट को चेक करिए, वहाँ पर आपको इससे संबंधित और भी महत्वपूर्ण वीडियो मिल जाएंगी। वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।